गढ़वा जिले के कांडी प्रखंड छेतर अंतरगत सुंडीपूर मधविद्याले स्तीत कॉरंटाइन सेंटर में लगातार बाहर से आये लोगों सहीत सुरक्षा कर्मियों के लिए भोजन, पानी और प्रकाश की बेवस्था करा रहे गड़ा खुर्द पंचैत मुख्या प्रतेनीधी नीरज कुमार सिंग ने बताया कि 31 मार्ट से लगतार दो दर्जन लोगों का भोजन सहीत सभी बेवस्था की जा रही है लेकिन सरकार की तरफ से अभी तक सहयोग राशी के रूप में एक रूपया भी प्राप्त नहीं होने से अब मुश्किल हो रहा है श्री सिंग ने बताया कि सुन्डीपूर बिहार राज्य सहीत पलामू जीले का बॉर्डर स्पॉर्ट है बिहार सहीत पलामू से आने वाले बाहरी लोगों पर नजर रखने के लिए कांडी थाना दोरा यहां लगभग एक दरजन सुरक्षा कर्मियों को भी तैनात किया गया है प्रती दिन दरजनों बाहर से आए लोगों सहीत सुरक्षा कर्मियों का खाना नाश्टा आए और रात में जेनरेटर से प्रकास उपलब्ध कराने में जो खर्चा हुआ है पूर्णता उधार है कहा कि इस क्वरंटाइन सेंटर के बेवस्थापक पंचायत सेवक ललन बैठा कभी भी हाल चाल लेने नहीं आते हैं वहीं यहां कि बिधी बेवस्था देखने के लिए प्रतिन युक्त रोजगार सेवक अभी तक सिर्फ एक बार ही आये हैं गढ़वा से विवेक चौबे की रिपोर्ट नेशन 24 की ताजा ख़बर जानने के लिए सब्सक्राइब करें लाइक करें शेर करें माइटूब चनल और बने रामानी उचनल नेशन 24 के साथ नमस्कार झाल